H D F C securities H D F C securities का जो पुराना एप्लीकेशंस है, पुराना एच डी एफ सी का जो ऐप है वो अभी चेंज हो चुका है। तो ओल्ड ऐप आप अगर यूज़ करते हो तो आपको नया ऐप अभी H D F C securities invest now करके जो ऑप्शंस है, नया एप्लीकेशंस वो लॉन्च हो चुका है। तो H D F C securities का जो नया ऐप है इन्वेस्ट नाउ, उसमें अगर जब लॉगिन आप करेंगे उसको इंस्टॉल करके, तो आपको ऐसे इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। फर्स्ट आपका एसेट, सेक्टर, सारे चीज़। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे IPO का ऑप्शंस कहाँ पे शो हो रहा है नया एप्लीकेशन पर, और ये IPO को हम लोग कैसे अप्लाई कर सकते हैं यूजिंग नया app by invest now from H D F C securities. तो चलिए देख लेते हैं। तो दोस्तों, जब आप पहली बार लॉगिन करेंगे first time H D F C securities invest now जो ऐप है, वहाँ पे आपको ऐसे इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। और IPO का जो ऑप्शन है थोड़ा नीचे है, आप अगर स्क्रॉल डाउन करते हैं, थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिए, नीचे आइए, तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन नीचे करना पड़ेगा। वहाँ पे देखिए स्टॉक एस आई पी आइडियाज़ करके एक है, ये पहले आप ऑप्शंस आपको दिखाई देगा। उसके बाद बास्केट इन्वेस्टिंग ये सब आएगा। उसके बाद देखिए इनिशियल पब्लिक ऑफर IPO, ये वाला ऑप्शंस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे देखिए जो भी अगर IPO अवेलेबल है वो आपको पूरा लिस्ट आपके सामने आ जाएगा। अभी देखिए मार्केट में, Stock Market में काफ़ी सारा IPO अभी अवेलेबल है। उसमें से है सिनॉप्टिक्स टेक्नोलॉजी का एक IPO है, उसके बाद त्रिधा टेक्नोलॉजी टेक लिमिटेड का एक IPO है, उसके बाद पीकेएच वेंचर्स लिमिटेड का काफ़ी सारा IPO लिस्टिंग यहाँ पे आप देख सकते हो, काफ़ी सारा IPO है। ठीक है, तो आप लोग जो भी IPO में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उसके ऊपर आप क्लिक करें। फॉर एग्जांपल मैं आपको for demo purpose Tridha technology IPO पर डेमो दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और यहाँ पे देखिए एक अप्लाई नाउ पर हम लोगों को अभी क्लिक करना है। तो चलिए हम लोग त्रिधा टेक लिमिटेड का IPO का अप्लाई नाउ बटन पर क्लिक करते हैं और आपको दिखाते हैं कि नेक्स्ट स्क्रीन में आपको कौन सा कौन सा ऑप्शन दिखाई देगा और आपको कैसे IPO में अप्लाई करना है। तो आप जैसे अप्लाई बटन पर क्लिक करेंगे दोस्तों, तो आपके सामने ऐसा एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपको पूरा जो जो IPO में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो उसका नाम यहाँ पे आपको टॉप में दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए दिखा रहा है त्रिधिया टेक लिमिटेड का IPO. और यहाँ पे देखिए बीड जो है आप कहीं सारे बीड लगा सकते हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट बीड है यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपको मिनिमम जो थ्री थाउजेंड का शेयर्स बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे ऑलरेडी सिलेक्टेड है, तो आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा। आप अगर दो लॉट लेते हैं, यहाँ पे अगर आप जैसे दो टाइप करेंगे वो वन के जगह में, तो आपको ये ऑटोमेटिकली चेंज होके सिक्स थाउजेंड शेयर्स बन जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने अगर यहाँ पे दो लॉट साइज़ अगर आप यहाँ पे सिलेक्ट किया between one to one slot, तो यहाँ पे आप अगर यहाँ पे दो टाइप नहीं करने दे रहा है तो मिनिमम आपको या मैक्सिमम यहाँ पे लॉट साइज़ जो भी है आपको लिख लेना है। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे एक है तो यहाँ पे एक रख लेते हैं। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे दो ऑप्शंस है, यहाँ पे कट ऑफ प्राइस का एक ऑप्शंस है और एक माई प्राइस का ऑप्शंस है। यहाँ पे ज़रूर ध्यान दीजिएगा, इसका जो प्राइस का रेंज है वो उसका जो IPO का रेंज है थर्टी फाइव रुपीज़ मिनिमम है और मैक्सिमम फोर्टी टू रुपीज़ है। तो आपको मैक्सिमम जो बोली लगाना है कट ऑफ प्राइस में उसी को लगाना है। आप अगर कट ऑफ प्राइस यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली बाई डिफ़ॉल्ट सिलेक्टेड है तो आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा। आप अगर चाहते हो कि नहीं मैं बीट वन और बीट टू दोनों लगाऊंगा, जहाँ पे एक में मेरा खुद का प्राइस होगा और एक में कट ऑफ प्राइस होगा, तो आपका आप सोचते हो कि मेरे जो आ, आप कितना भी सारे बीट लगा सकते हो। तो फर्स्ट आप मान लीजिए कि यहाँ पे आपका कट ऑफ प्राइस आपने यहाँ पे डाल दिया, मतलब ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड है फोर्टी टू रुपीज़, मैक्सिमम जो प्राइस है उसी को लेगा, ठीक है। बीट टू में आपको आप क्या करते हो कि आपको कट ऑफ प्राइस नहीं, आपको आ, आप सोच रहे हो कि मैंने मैंने एक बीट में तो ऑलरेडी एक कट ऑफ प्राइस डाला है, सेकेंड बीट में मैं मेरा खुद का प्राइस डालूंगा, तो आप कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे बीट जो टू है इसमें हम लोग माई प्राइस पर जो ऑप्शंस है इसमें अभी हम लोग क्लिक करते हैं। तो चलिए क्लिक करते हैं। यहाँ पे आप जैसे ही माई प्राइस पर क्लिक करेंगे आपको प्राइस टाइप करने के लिए एक ऑप्शंस मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए एक प्राइस आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो, जहाँ पे ऊपर वाला जो पोर्शन था वहाँ पे लेकिन प्राइस टाइप करने का कोई ऑप्शंस नहीं था, क्योंकि कट ऑफ प्राइस जो बाय डिफ़ॉल्ट है उसी को आपने सिलेक्ट किया था। तो यहाँ पे आपने थर्टी फाइव रुपीज़ मान लीजिए यहाँ पे थर्टी फाइव रुपीज़ यहाँ पे आप टाइप कर लिए थर्टी फाइव रुपीज़, तो आपका हो गया यहाँ पे अभी थर्टी फाइव रुपीज़ यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, थर्टी फाइव रुपीज़ यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे आप कोई भी अगर आपका बैंक अकाउंट है वहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपका अगर बैंक अकाउंट दूसरे सिटी बैंक में है या फिर S B S B I bank में है, अपना बैंक अकाउंट सिलेक्ट कीजिए। या फिर आप अगर यू पी आई पेमेंट करना चाहते हैं जैसे पेटीएम वगैरह वगैरह, तो उसको भी आप कर सकते हो। तो यू पी आई पेमेंट आप यहाँ पे सिलेक्ट करते हो, अपना यू पी I D यहाँ पे जो बॉक्स है यहाँ पे आप दे दीजिए यू पी I I D, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे I agree, यहाँ पे ये जो बॉक्सेस है नीचे वाला, यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू बटन पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे जो कंटिन्यू बटन है, तो चलिए हम लोग कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर लेते हैं।
ओके, और एक बात मैंने आपको बताना भूल गया, आप अगर डिलीट करना चाहते हो कोई भी बीट तो यहाँ पे आप डिलीट भी कर सकते हो। यहाँ पे एक डिलीट का बटन है, आप इसको चेंज भी कर सकते हो। आप अगर आपको लगता है कि नहीं मैं एक ही बीट लगाऊंगा तो आप एक ही बीट लगा सकते हो, आप मल्टीपल बीट भी आप लगा सकते हो, ठीक है। आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए अभी हम लोग कंटिन्यू बटन पर प्रेस कर लेते हैं। तो आप जैसे ही कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे दोस्तों, आपके सामने एक ऐसा इंफॉर्मेशन कंफर्मेशन बटन देखने के लिए मिलेगा कि you are about to place an IPO order for SME Tridhya Tech Limited general using ASBA mode, click okay to proceed, ठीक है। तो आप अगर आप जैसे आप ओके पर क्लिक करेंगे तो आपका जो पैसा है वो होल्ड हो जाएगा आपके बैंक अकाउंट में, या फिर आपका जो भी यूपीआई आईडी दिए हो उसके अकाउंट से होल्ड हो जाएगा एंड आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा, आपका ईमेल आ जाएगा, आपको एसएमएस भी आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अगर आप IPO ऑर्डर प्लेस करते हैं तो आपको जो एलोकेशन है, एलोकेशन में जो लॉटरी होता है उतना दिन आपको वेट करना पड़ेगा, आपका पैसा कटेगा नहीं, बट आपका पैसा होल्ड होके रहेगा जब तक वो एलोकेशन ना हो जाए। अगर एलोकेशन होता है तो आपको जितना भी शेयर्स मिलेगा उसका प्राइस काट करके आपको बाकी पैसा रिफंड होल्ड को हटा दिया जाएगा। अगर आपको पूरा थ्री थाउजेंड शेयर्स मिल गया तो आपका पैसा डिडक्ट हो जाएगा। उसके बाद जिस दिन लिस्टिंग होगा उस दिन आपका प्रॉफिट आप जि, जितना प्राइस में लिस्टिंग होगा, मान लीजिए फोर्टी टू का शेयर्स अगर फिफ्टी टू फिफ्टी रुपीज़ में वो लिस्टिंग होता है तो आपको एट रुपीज़ का प्रॉफिट होता है। आप उस दिन उसको सेल आउट करके सेल ऑफ करके निकल सकते हो, एग्जिट कर सकते हो, या फिर आप उसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको एलोकेशन मिलता है तो आपका डीमैट अकाउंट में शो हो जाएगा एंड इसी तरह से आप IPO में बहुत ही आसानी से अप्लाई कर सकते हो यूजिंग HDFC securities का न्यू ऐप इन्वेस्ट नाउ का जो ऑप्शंस है, जो नया एप्लीकेशन का फीचर्स इन्होंने लॉन्च किया है, यहाँ पे आप ऐसे इसको अप्लाई कर सकते हैं। आपके मन में कोई भी सवाल है, क्वेश्चंस है तो बिल्कुल पूछिए, without any doubt, without any hesitations, I will be happy to help you out. Channel को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। Thanks for watching.